जिस चीज पर आपको ध्यान देना है वो है ये, तीन तरीके जिससे आप negative thought को control कर सकते हो, आपकी जिंदगी में कई वार ऐसा होता होगा क्योंकि तैयारी के time पर लगातार consistency को maintain रखना बहुत ही impossible सा task है, तो होता है कि समय पर negative thoughts भी आपकी जिंदगी में आते हैं, ऐसा होता है सबके साथ ही होता है, human है तो होगा, लेकिन उन negative thoughts को आप सोचते ही रहेंगे तो वो चीज बढ़ती जाएगी, तो सबसे पहला काम है, आपको सोचना नहीं है, आपको अपनी strength पर focus करना है, देखो सबको अपनी strength और अपनी weaknesses पता होती है, लेकिन आपकी जो strength है उस पर focus करे आप, क्या strength है आपकी पहचान है आप, और उस चीज को पहले करें, बैठे मत, खाली बैठेंगे ना, तो दिमाग बहुत हावी हो जाएगा आपकी उपर, ये एकदम सत्ते बात है, खाली नहीं बैठना है, negative thoughts आना natural सी बात है, कोई गलत बात नहीं है, लेकिन इससे overcome करना, इसमें आपको ही आगे आना पड़ेगा, आप ही strong होंगे अंदर से, तभी ये हो पाएगा, तो सबसे पहली चीज आप अपनी strength पर focus करें, सबको पता है अपनी strength क्या है, दूसरी चीज, negative thoughts से break ले, इसका मतलब क्या है सर, break लें इसका मतलब, मैं तो दिमाग में आ रहे हैं, आप किसी और काम में involved हो जाएं, खाली ना बैठ हैं भाई, मैं पहली बोल रहा हूँ, खाली ना बैठ हैं, आप किसी और काम में involved हो जाएं, जो काम आपको पसंद आप उसमें involved हो जाएं, जब आपके दिमाग में negative thought आ रहे हों तो, और थर्ड चीज है, सोचे मत, लिखें, आपको कोई negative thought आ रहा है लिखें आपके मन में आ रहा है कि यार ये काम में नहीं कर बन लिख ले ये काम में नहीं कर रहा है बस उसके आगे question mark जरूर लगा दे जवाब लिखें तो उसके आगे question mark जरूर लगा दे और अपने आप से सवाल बूचें क्यों आपको अपने आप ही जवाब मिल जाएगा आपको अपने आप ही जवाब मिल जाएगा लिखें कोई भी थोट आ रहा है आपको positive आ रहा है negative आ रहा है आप उसको लिखें ठीक है तो ये तीन तरीके आप अपना है negative thought आपके दिमाग में नहीं आएंगे ऐसा नहीं हो सकता सब के दिमाग में आते हैं हमारे दिमाग में भी आते हैं ऐसा कोई इंसान पैदा नहीं हुगा जिसके दिमाग में नेगेटिव थौट नहीं आते हैं यार ये काम नहीं हो पाएगा, ऐसा आता ही है, फिर हमारी strength हमें बताती है, अच्छा ऐसे कैसे नहीं हो पाएगा, होगा ये काम, हम करेंगे, और जिस समय आपने ऐसा बोला, उस समय आपकी दिमाग को पता चल गया, कि भाई, अब मुझे negative thought को बापिस भेजना है, जहां से व ही होती है, आप अपनी strength पर focus करते हो, आप किसी काम में involved हो जाते हो, आप लिखते हो सोचने के, अलावा आप लिखते हो, लिख लो, आदी समस्या का समाधान वहीं है, ठीक है, clear, चलिए भई, तो ये कुछ बातें थी, जो कि आपकी तैयारी में, बीच-बीच में आती रहत ही, तो हम भी बताते रहते हैं, आइए हम अपनी बात,